दोस्तों, koodkala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ janmashtami decoration की तीसरी वीडियो। इसमें मैं लाई हूँ आपके लिए दो बहुत ही आसान और बहुत ही खूबसूरत आइडियाज़। मुझे उम्मीद है कि ये आइडियाज़ आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आप पहली बार आज ये video देख रहे हैं तो मैं आपको कहूँगी कि janmashtami decoration की फर्स्ट और सेकंड video पहले देख लीजिए, क्योंकि कुछ चीज़ें मैंने उसमें सिखाई हैं वो मैंने इसमें दोबारा नहीं बताई हैं। और अब इस वक्त बज रहे हैं रात के पौने बारह और मैं बहुत ही थक रही हूँ। <laughs> कल मुझे जाना है एक कीर्तन में, तो अभी मैं जा रही हूँ सोने और आप देखिए ये video. चलिए शुरू करते हैं।
इसके लिए यहाँ पर मैंने ली है एक परात। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी सी परात आपको चाहिए और साथ में चाहिए जो दिवाली पर हम स्ट्रिंग लाइट्स लगाते हैं वो। ये पंद्रह बीस रुपए में या ज़्यादा से ज़्यादा तीस रुपए में आ जाती है। दिवाली की ही मेरे पास रखी थी, उसको मैंने हाथ में इस तरीके से देखिए रोल कर लिया। उसके बाद हम थोड़ा सा तार छोड़ देंगे क्योंकि हमें स्विच लगाने के लिए थोड़ा सा तार चाहिएगा। और बाकी इस रोल में हम जो है टेप से इसको थोड़ा सा पहले आपस में चिपका लेंगे ताकि ये बिखरे ना, और फिर इसको परात के बिल्कुल बीचों बीच में रखकर टेप से अच्छी तरीके से इसको सिक्योर कर देंगे। ये जो डेकोरेशन है ये बनने के बाद बेहद खूबसूरत लगी है और बिल्कुल ज़ीरो पैसे खर्च हुए हैं मतलब इस डेकोरेशन में। तो ये देखिए, अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ तीन दुपट्टे, एक येलो कलर का मैंने लिया है, एक ब्लू और एक मैंने लिया है ऑरेंज। आप अपनी मनपसंद के कोई भी कलर्स ले सकते हैं। यहाँ पर हमने दुपट्टे के एक सिरे पर इस तरीके से इसको फोल्ड कर लिया है और बिल्कुल बीचों बीच हम इसमें एक रबर बैंड लगाएंगे। रबर बैंड हमें डबल करके लगानी है ताकि दुपट्टा वहाँ से हमारा जो है टाइट हो जाए। तो ये देखिए, इस तरीके से हम वहाँ पर रबर बैंड लगा लेंगे। रबर बैंड और सेफ्टी पिन से ही हम इस डेकोरेशन को बनाएंगे। तो ये देखिए, हमने तीनों दुपट्टों में बिल्कुल ऐसे मिडल में अच्छे से रबर बैंड लगा ली है। तो अब हमारे पास ये तीन दुपट्टे हो गए और एक परात हो गई जिसमें हमने अपनी लाइट को पहले से चिपकाया हुआ है। अब देखिए, परात पर हमें इस तरीके से अपने दुपट्टे को रखना है और पीछे की साइड ले जाकर इसको पूरा टाइट जो है एकदम से इसमें गिठा लगा देनी है। जितना टाइट आपसे हो सके आप उतना टाइट इसको कर लीजिए, बस फाड़ मत दीजिएगा। तो टाइट करके इसको लगाइए और अच्छे से पीछे इसमें इस तरीके से देखिए गिठा लगा दीजिए। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसमें गिठा लगा दी और उसके बाद इसको बिल्कुल बीच में करके और हल्का हल्का सा हम इसको फैला देंगे।
दूसरा दुपट्टा लेंगे, उसको भी इस तरीके से पहले हमने सीधा लगाया, दूसरे को उसके 90 डिग्री पे इस तरीके से लगा देंगे और इसमें भी हम अपनी गिठा लगा देंगे। ये देखिए, इसको बीच में कर लेंगे, थोड़ा सा फैला लेंगे क्योंकि ये हमारा बिल्कुल ही पतला पतला सा हो गया है और ये आराम से फैल जाएगा क्योंकि हमने बीच में रबर बैंड लगाई है। मुझे थोड़ी सी ढीली लग रही है इसकी नॉट, तो मैं तो इसको फिर से टाइट कर रही हूँ। नॉट आपको पीछे से टाइट ही लगानी है, नहीं तो फिर आपकी डेकोरेशन उतनी बढ़िया नहीं बनेगी। अब हम अपना तीसरा दुपट्टा लेंगे और उसको भी बिल्कुल इसके मिडल में रख के किसी भी एक साइड में जो हमारी खाली दिख रही है वहाँ पर ले जाकर और ऐसे ही जैसे हमने दूसरे दोनों दुपट्टों में नॉट्स लगाई हैं, पीछे हम इसमें नॉट लगा लेंगे। मैंने, आप देख रहे होंगे यहाँ पे कोई भी बहुत भारी भारी दुपट्टे यूज़ नहीं किए हैं, बिल्कुल सिंपल से दुपट्टे यूज़ किए हैं। और देखिए इस तरीके से अब हम इन दुपट्टों को फैला देंगे। इस तरीके से फैलाएंगे कि सारे के सारे जो ट्रायंगल बने हुए हैं वो लगभग एक से हमें दिखाई दें। जब आपको लग जाए कि आपका ये पूरा का पूरा सेट हो गया है तो आप इसको फिर सेफ्टी पिन से पूरा का पूरा सिक्योर कर दीजिए। ये देखिए, अब यहाँ पर मैं कुछ जगह पर सेफ्टी पिन लगा रही हूँ क्योंकि काफ़ी सेट करने के बाद भी वहाँ पर हमें नीचे की परात दिख रही है, तो आप आराम से इसमें सेफ्टी पिन से इसको जो है पूरा सिक्योर कर सकते हैं। ज़्यादा टेप वगैरह का यूज़ मैं इन दुपट्टों में इसलिए नहीं कर रही क्योंकि ये दुपट्टे हमारे पहनने के ही दुपट्टे होते हैं या साड़ी जो भी आप यूज़ करेंगे। तो ये देखिए, और ना मैंने बहुत कोई ज़्यादा भारी दुपट्टा लिया है क्योंकि वो फिर हमारी परात को आ, मतलब गिठा लगाने में भी हमें दिक्कत होगी। तो बहुत ही नॉर्मल दुपट्टे हैं जो हम अपने घरों में यूज़ करते हैं। अब हमारा जो ये तार है उसको हम एक साइड से नीचे कर लेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा दुपट्टे की गिठा लगाने में ऊपर चला गया था। ये देखिए नीचे की तरफ ये आ गया है हमारा तार। और अब हम इसके बीच में जहाँ पर हमें रबर बैंड्स चमक रही हैं वहाँ पे हम अपना एक फ्लावर लगा देंगे। यहाँ पर फ्लावर लगाने के लिए भी मैं सेफ्टी पिन का ही यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर ऑल पिन वगैरह भी लगा सकते हैं फ्लावर को सेट करने के लिए। तो ये देखिए, ये हमारी एक बड़ी सुंदर सी जो है डेकोरेशन तैयार हो गई है। अब यहाँ पर मैंने जो दरबार बताया था आपको फर्स्ट और सेकंड video में, उसी में ही मैंने यहाँ पर पीछे की तरफ इसको लगाया है। और ये देखिए, ये जब मैंने रखा था तो काफ़ी नीचे को लग रहा था, तो मैंने पीछे एक बॉक्स रख के उसके पीछे ऊपर इसको लगा दिया है। ये एक ट्री है, ये मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में बनाना सिखाया है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये कुछ मटकियां हैं, ये भी मैंने आपको बनानी सिखाई हैं। इनको मैं इस हैंगिंग में लगा रही हूँ। ये हैंगिंग वगैरह सब मैंने आपको सिखाई हुई हैं पिछली वीडियोस में। और इसमें अब हम एक, एक तार का हुक बना के वो लगा देंगे ताकि हम इस मटकी को अपने पेड़ पर टांग सकें। ये देखिए, मैंने एक सिंपल तार ले लिया है और उसका इस तरीके से एस शेप में हुक बना लिया है। ये हाथ से ही मुड़ जाते हैं तार बहुत ईजीली। और ये देखिए, हमने पेड़ पर अपनी मटकियाँ टांग दी हैं।
नीचे हमारे खेल खिलौने रखे हुए हैं। ये देखिए एक तरफ झुनझुना रखा है, पेड़ पर हमारी मटकियाँ लटकी हुई बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं। बीच में हमने सिंहासन रखा हुआ है, ये भी मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ। और अब ये देखिए दूसरी तरफ थोड़ा सा खाली लग रहा है तो उसको बैलेंस करने के लिए वहाँ पर मैंने एक artificial plants लगाया है और बीच में हमने रखे हैं अपने प्यारे से laddu gopal. और ये देखिए लाइटिंग चलाकर इसका कितना खूबसूरत इफ़ेक्ट आ रहा है। मतलब मेरा तो ये फेवरेट हो गया है, मैंने अभी तक जितनी डेकोरेशंस बनाई हैं, क्योंकि सच में इसमें कुछ भी नहीं लगा है, एकदम घर के सामान से ये बन गई है। और वापस भी सब कुछ एज it is आप निकाल सकते हैं पिन्स निकाल के। और अपना टेप से हमने जो लाइट लग, लगाई है वो तो आप आसानी से निकाल ही सकते हैं। अब देखेंगे इसका अंधेरे में हमारा लुक कैसा आ रहा है। तो ये देखिए, ये मैं लाइट ऑफ कर रही हूँ और ये देखिए कितना खूबसूरत जो हमने परात पे डेकोरेशन बनाई है, दुपट्टों से छन के जो रोशनी आ रही है, सचमुच वो बहुत ही सुंदर लग रही है। आपको कैसा लग रहा है ये आइडिया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, देखिए हमारे laddu gopal कितने खूबसूरत लग रहे हैं और वाकई में पीछे की डेकोरेशन बहुत ही कॉम्प्लीमेंट कर रही है इस पूरे के पूरे दरबार को। मुझे तो ये डेकोरेशन बहुत ही खूबसूरत लगी और बिल्कुल 10 मिनट में आप इसे बना सकते हैं जन्माष्टमी वाले दिन ही। आपको कैसी लगी ये सब चीज़ें तो आप भी मुझे कमेंट करके बताइए। चलिए दूसरा आइडिया सीख लेते हैं। अब idea number 4 में ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ ये वाले प्लांट्स। ये मैंने अपनी सभी videos में यूज़ किए हैं। आज मैं आपको इनका असली पर्पस बताने वाली हूँ। ये बड़े ही जादुई प्लांट्स हैं। अब देखिए ये मैंने दोनों के दोनों प्लांट्स अपनी इस टेबल पर लगा दिए हैं। और ये है मेरे पास एक बहुत ही सुंदर सा पर्दा, जिसे मैंने जरकन की चेन और पॉम पॉम और मोतियों से बनाया हुआ है। और अब ये देखिए इन पेड़ों में इस तरीके का एडजस्टमेंट है कि आप अपने पर्दे को इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। ये भी मैंने आपको अपने चैनल पर सिखाया है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब ये मैंने ली है दिवाली की स्ट्रिंग लाइट और इसको मैं अपने इन पेड़ों में लगा दूंगी। ये बहुत ही हल्की होती हैं स्ट्रिंग लाइट्स, इसलिए मुझे इनको यूज़ करना अच्छा लगता है। किसी भी तरीके से इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने अपना लगा दिया है सिंहासन, आगे लगा दिए हैं छोटे-छोटे से कुछ खिलौने, जो भी आपके पास घर में रखे हों, कुछ भी खिलौने आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और ये देखिए अब लाइट मैंने ऑन कर दी है और यहाँ पर हमारा ये वाला दरबार भी कितना सुंदर लग रहा है। आपको कैसा लगा फ्रेंड्स ये दरबार, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपको सारी ये janmashtami decoration की videos की हेल्पफुल हो रही हैं या नहीं, आपने इनमें से कुछ बनाया या नहीं, ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और ये देखिए लाइट ऑफ करके भी इस दरबार का भी लुक बहुत ही सुंदर आ रहा है। पीछे पेड़ हैं और उसके पीछे हमारा सुंदर सा पर्दा है और उसके आगे बैठे हैं हमारे गोपाल जी।
बाकी आप कुछ भी एक्सटेंड कर सकते हैं, यहाँ यहाँ आप अपना झूला भी लगा सकते हैं curtain के आगे। बाकी आप साइड में एक दो टेबल्स और लगा कर वहाँ पर भी और भी डेकोरेशन कर सकते हैं। जो मैंने पिछली वीडियोस में बताई हैं उन सबको मिक्स एंड मैच करके भी आप डेकोरेशंस कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर सा हमारा ये भी दरबार एकदम से तैयार हो गया। ये कुछ चीज़ें बनी रहती हैं तो दरबार लगाने में बहुत ईजी होता है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी फोर्थ नंबर का आइडिया और ये देखिए बहुत ही सुंदर लुक आ रहा है। खैर इसका भी ये प्लांट्स तो इतने Multipurpose हैं कि मैं इनका बहुत सारी जगह पर यूज़ करती हूँ। और जो आपको परात की डेकोरेशन बताई है वो ऐसी डेकोरेशन है कि केवल janmashtami पर ही नहीं, आप उसको कभी भी यूज़ करें, बहुत ही सुंदर लगेगी। तो आपको फ्रेंड्स अच्छी लगी हो ये वीडियो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे एक नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय।